हेलो गाइज, मेरा नाम है नमन और आप देख रहे हैं tech plus gadgets. तो गाइज आज के टाइम पे smartphone कंपनीज जो है वो बजट सेगमेंट को बहुत ही ज़्यादा हाईटेक बनाने में लगा हुआ है। Hi tech in the sense कि आपको कम से कम में ज़्यादा से ज़्यादा स्पेसिफिकेशन ऑन पेपर देने की कोशिश कर रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम Realme five के बारे में बात करने वाले हैं। इसका मैं ओवरऑल आप लोगों को पूरा एक review देने वाला हूँ। इसकी PUBG testing, camera performance, इन सब के बारे में जो है हम बात करने वाले हैं, क्योंकि टेन थाउजेंड की प्राइस में ये जो phone है वो काफ़ी अच्छी स्पेसिफिकेशन दे रहा है। तो अगर आप ये phone खरीदने का सोच रहे हैं तो प्लीज़ ये वीडियो जरूर देखिए। उसके साथ साथ अगर आप लोग चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस नीचे सब्सक्राइब का बटन होगा, उसको प्रेस करके सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो जो है वो मैं आप तक लेकर आता रहूं। तो भाई Realme three के बाद Realme five जो है वो काफी मेजर अपग्रेडेशन के साथ आया है। अगर मैं बात करूं सबसे पहले इसकी बिल्ड क्वालिटी और इसकी डिजाइन की, तो भाई पीछे की तरफ इसका जो पूरा बैक पैनल है वो पूरी तरीके से पॉलीकार्बोनेट में बना हुआ है, यानी कि लैमिनेटेड प्लास्टिक जो है इसमें आपको पीछे की तरफ मिल जाती है। Realme three में भी आपको सेम डिजाइन बिल्ड क्वालिटी मिल रही थी, लेकिन आपको पीछे की तरफ जो है वो डायमंड फिनिशिंग मिल जाती है ताकि थोड़ा बहुत जो है प्रीमियम लुक जो है आपको ये दे देता है। वहीं जो है आपको कैमरा बम में चार कैमरा देखने को मिलेंगे, यानी कि ये जो है दस हज़ार की प्राइस रेंज में पहला ऐसा smartphone है जिसमें आपको क्वाड कैमरे का सपोर्ट मिल रहा है। तो गाइस इसके जो परफॉर्मेंस है उसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन पीछे का बैक पैनल इस कैमरा के कारण और भी ज्यादा प्रीमियम हमें लगता है। वहीं पे आपको पीछे की तरफ जो है फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिलता है। राइट साइड में वॉल्यूम रॉकर बटन मिलेंगे और सिम ट्रे भी जो है आपको देखने को मिलेगी। तो इसमें जो है आप दो सिम उसके साथ साथ एक माइक्रो एस डी कार्ड भी लगा सकते हो। तो अगर आपको एक्सपांड करना है अपनी स्टोरेज को तो आप माइक्रो एस डी कार्ड को लगा के कर सकते हो। वहीं पे आपको राइट साइड में पावर ऑन ऑफ का बटन देखने को मिलेगा। वहीं अगर इसके नीचे साइड की बात करें तो इसमें आपको स्पीकर ग्रिल देखने को मिलेगा, माइक्रो यू एस बी पोर्ट भी मिलेगा, उसके साथ साथ इसमें जो है आपको ऑक्स का पोर्ट भी देखने को मिलेगा। वहीं अगर इसके फ्रंट साइड की बात करें तो इसमें जो है आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का स्क्रीन साइज देखने को मिलेगा। उसके साथ साथ इसका जो रेजोल्यूशन आपको मिलने वाला है वो सेवन ट्वेंटी पी मिलने वाला है, यानी कि एच डी प्लस। तो इसमें आपको टेन एटी पी रेजोल्यूशन नहीं मिलेगा। उसके साथ साथ इसका जो ऊपर का हिस्सा यानी कि इसका जो ड्यू ड्रॉप है वो काफी ज्यादा मुझे पसंद आया, यानी कि इसका जो नॉच है वो बहुत ही ज्यादा नैरो कर दिया, जिसके कारण आपको स्क्रीन साइज जो है वो एक हद तक फुल स्क्रीन साइज देखने को मिलेगी। ऊपर की तरफ आपको स्पीकर ग्रिल देखने को मिलेंगे और वहीं पे जो है इसके बगल में आपको सेंसर वगैरह देखने को मिलेंगे जो कि कैमरे में कैप्चर अच्छे से हो गए हैं। उसके साथ साथ नीचे की तरफ जो इसका चिन्ह है वो थोड़ा सा मुझे थिक लगा है, अगर थोड़ा सा थिन होता तो और भी ज्यादा बेहतर होता। लेकिन ओवरऑल अगर मैं बात करूं इस प्राइस रेंज में जो इसका स्क्रीन जो है वो काफी ज्यादा मुझे पसंद आया है। अब अगर इसके रेजोल्यूशन की बात करूं तो भाई सेवन ट्वेंटी का जो है आपको इसमें रेजोल्यूशन मिलता है। अगर मैं साइड बाय साइड कंपैरिजन करता हूं टेन एटी पी के साथ में तो इतना कोई ज्यादा नोटिसेबल वाला मेजर चेंजेस मुझे नहीं देखने को मिले हैं। बस मुझे एक जो दिक्कत फेस करने को मिली है इसकी स्क्रीन से रिलेटेड वो ये है कि भाई इस पर जब भी डायरेक्ट सनलाइट पड़ती है तो इसका जो ब्राइटनेस है वो मुझे थोड़ा सा लो मुझे लगा है। तो थोड़ा अगर इसका ब्राइटनेस का लेवल और भी ज्यादा हाई होता तो और भी बेहतर होता। इसकी अगर स्पेसिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन की तरफ से सिक्स सिक्सटी फाइव वाला चिपसेट देखने को मिलेगा और एड्रीनो सिक्स वन जीरो का जो है जी पी यू देखने को मिल जाएगा।
ये जो है दो वेरिएंट में आता है। पहला जो वेरिएंट है वो है तीन जी बी रैम और thirty two G B internal storage वाला, यानी कि ये जो मैं यूज़ कर रहा हूँ, जो आपको दस हज़ार रुपये के प्राइस रेंज में मिलेगा। उसके साथ साथ जो इसका दूसरा वेरिएंट है वो आपको मिलेगा तीन जी बी रैम और sixty four G B internal storage वाला। उसके अलावा इसमें आपको एंड्रॉइड नाइन पाई का सपोर्ट देखने को मिलेगा और इसमें जो है आपको कलर ओ एस भी देखने को मिलेगा। कलर ओ एस सिक्स जो है वो काफ़ी अच्छी फंक्शनैलिटी इसमें जो है प्रोवाइड कर देता है। पबजी वगैरह के लिए भी जो है इसमें अलग से जो है एप्लीकेशन देखने को मिलती है जो पबजी को जो है काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज कर देता है। अब अगर इसके कैमरेज की बात करें तो गाइस दस हज़ार की प्राइस रेंज में ये पहला smartphone है जिसमें आपको चार कैमरे के सपोर्ट मिलता है, यानी कि क्वाड कैमरा जो है आपको इसमें देखने को मिलता है। इसके कैमरेज की बात करूं तो भाई पहला जो प्राइमरी कैमरा है वो आपको ट्वेल्व मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। वही दूसरा कैमरा जो है वो आपको मिलता है टू मेगापिक्सल का, यानी कि जो डेप्थ सेंसर वगैरह के लिए यूज होगा। तीसरा जो कैमरा है वो आपको आठ मेगापिक्सल का मिलता है वाइड एंगल के लिए, जो कि यूज होने वाला है। और जो चौथा कैमरा है वो थोड़ा सा नया कैमरा है, यानी कि मैक्रो लेंस जिसको कहा गया है, डिटेल वाले जो इमेजेस होती है, जो आप छोटे छोटे इमेजेस लेते हो उसके लिए जो है ये लास्ट फोर्थ वाला जो कैमरा है लिया गया है। ओवरऑल अगर मैं बात करूं इन कैमरास की तो अलग अलग इमेज सैंपल्स वगैरह भी जो है मैं आपको लाइव क्लिक करके बता देता हूं। तो इमेज की क्वालिटी अगर मैं जेन्युइनली बताऊं आप लोगों को तो मेरे को जो है काफ़ी अच्छी लगी है। लाइक कलर वगैरह अगर आप देखते हैं तो रियर कैमरे का जो सेटअप है वो काफ़ी बढ़िया लगा है मुझे, कोई ऐसी ज़्यादा दिक्कत हुई नहीं है। बढ़िया सा परफॉर्मेंस हमें इसमें देखने को मिलता है। उसके साथ साथ अगर मैं बात करूँ इसके लो लाइट परफॉर्मेंस की तो वो भी जो है मुझे ठीक ठाक ही लगी है, लाइक इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगी है अगर मैं कंपेयर करता हूँ बाकी के सेंसर से तो, क्योंकि अगर आप देखते हैं इमेजेस को तो जो लो लाइट में जो नाइटस्केप के साथ ली गई है उसमें जो इमेज है वो थोड़ी फेड कर दी है, जिसके कारण जो है इमेज की क्वालिटी इतनी ज़्यादा हमें सामने निकल के नहीं आती है। वैसे अगर रियर कैमरे की अगर मैं बात करूँ ओवरऑल तो काफ़ी बढ़िया जो है परफॉर्मेंस इसने दी है। इसके अगर फ्रंट कैमरे की बात करूँ तो मुझे इसका फ्रंट कैमरा ठीक ठाक सा ही लगा है, क्योंकि ये जो है ब्यूटी मोड बहुत ही ज़्यादा एक हद तक एक्सपोज कर देता है। अगर आप ब्यूटी मोड को ऑफ भी कर देते हो तब भी जो है ये एक तरीके से आपकी स्किन को जो है स्मूथ कर देता है, जो कि नेचुरल एक हद तक नहीं लगती है। ये जो दिक्कत है वो ओप्पो वीवो के phone में भी हमें देखने को मिली है। तो ये जो है मुझे चीज़ पसंद नहीं आती है। लेकिन कई लोग हैं जिनको ब्यूटी मोड काफ़ी ज़्यादा पसंद है, लाइक उनको जो है सेल्फी मैटर करता है, सेल्फी में अच्छा दिखना मैटर करता है, तो ये जो phone जो है काफ़ी अच्छा है, लाइक आपको बहुत ही अच्छा ब्यूटीफाई कर देगा। लेकिन मुझे जो है थोड़ी नेचुरल फोटोज़ पसंद है, इसलिए मेरा ओपिनियन जो है वो थोड़ा अलग है। इसकी अगर बैटरी लाइफ के बारे में बात करूँ तो मैं सबसे ज़्यादा इंप्रेस इसकी बैटरी लाइफ से ही हुआ हूँ। इसमें आपको फाइव थाउजेंड एम ए एच की बैटरी देखने को मिलेगी, जो कि आपको कम से कम एक से डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप आराम से दे देगी। अगर आप बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिवली phone यूज़ करते हो फिर भी आपको एक दिन का जो है बैटरी बैकअप ये आराम से दे देता है। अब अगर इसके परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें आपको एड्रीनो सिक्स वन जीरो का जो है जी पी यू देखने को मिलता है। अगर आप गेमिंग वगैरह करते हो तो इस प्राइस सेगमेंट में ये काफ़ी बढ़िया जी पी यू है और पबजी वगैरह में जो है आपको कोई भी लैग वगैरह देखने को नहीं मिलेगा।
मैंने पबजी अच्छे से खेल के देखा है, इसमें मुझे कोई ऐसा इशू फेस करने को नहीं मिला है जिसके कारण phone हीट हो रहा है या फिर लैग हो रहा है, ऐसा कुछ भी मुझे नहीं फेस करने को मिला है। लेकिन आपको एक बात जो है वो बहुत ज़रूरी तरीके से ध्यान रखना है, वो ये कि अगर आप अपने पबजी में ग्राफिक सेटिंग को जाके बढ़ाते हो तो वो सिर्फ और सिर्फ आपको नॉर्मल तक ही जो है कैपेबिलिटी देता है, नॉर्मल से आगे आप नहीं जा सकते हो, यानी कि H D ultra H D पे तो आप बिल्कुल भी नहीं जा सकते हो। इसमें जो आपको हाईएस्ट ग्राफिक मिलेगा वो नॉर्मल ही मिलेगा, लेकिन नॉर्मल के साथ ही साथ ये जो गेम परफॉर्मेंस जो देता है वो काफ़ी ज़्यादा कमाल की देता है। मुझे ऐसा लगता है कि भाई स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी फाइव जो इसमें डाला हुआ है वो केपेबल है एच डी तक की जो है सेटिंग को झेलने के लिए, लेकिन उतनी जो है कैपेबिलिटी पबजी की परमिशन नहीं दे पाती थी। इसके कारण ये जो है सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल सेटिंग्स में ही चलता है, लेकिन नॉर्मल में ही जो है काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस ये दे देता है। हीटिंग इशू भी जो है मुझे बिल्कुल भी इसमें नहीं हुई है। करीब करीब दो ढाई गेम के बाद मुझे जो है थोड़ा बहुत ऐसा लगा है कि ये थोड़ा हीट हो रहा है, लेकिन वो जो है नॉर्मल है। लाइक प्रोसेसर जब भी इतना ज़्यादा यूज़ होता है तो वो थोड़ा बहुत हीट जो है हर phone करता ही है। तो गाइस अब अगर मैं अपना फाइनल ओपिनियन आप लोगों को दूं तो ये phone जो है वो काफ़ी बढ़िया है। दस हज़ार की प्राइस रेंज में अगर आप कोई भी phone परचेस करना चाह रहे हो तो इसका जो है मैं आपको पूरी तरीके से सजेशन दूंगा, क्योंकि ये आपको अच्छा कैमरा दे देता है, अच्छी परफॉर्मेंस दे देता है, उसके साथ साथ बैटरी लाइफ जो है इसकी काफ़ी कमाल की है। ब्राइटनेस जो है वो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे है, लेकिन इतना कोई ज़्यादा इशू नहीं होता है। तो अगर आप ये phone खरीदना चाहते हो तो इसकी जो बेस्ट बाइंग लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो गाइस इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कीजिए, ताकि ऐसी वीडियो जो है वो मैं आप तक लेकर आता रहूं। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and peace.